sapne mein khudka purana ghar या पुराना मकान dekhne ka क्या अर्थ होता है? दोस्तों, अगर सपने में आप अपना पुराना घर या पुराना मकान देखते हैं या फिर ऐसा घर देखें जिससे आपका कोई पुराना रिश्ता हो, आप चाहे उसके बारे में सोचिए या ना सोचिए, पर अगर सपने में आपको वो घर दिखाई दे जिससे आपका कोई पुराना रिश्ता हो या फिर जिस घर में आप पहले कभी रहते रहे हों, तो ये सपना क्या कहता है? तो sapne mein purana ghar dekhne का अर्थ है कि जो जीवन आप जी रहे हैं उससे बेहतर जीवन आप पहले जी चुके हैं और वही जीवन आप जीवन में दोबारा पाना चाहते हैं, वही खुशियाँ, वही माहौल, वही सब कुछ आप वापस पाना चाहते हैं और ये आपके मन के अंदर की दबी हुई बात होती है जो सपने के ज़रिए दिखाई देती है। या फिर इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि आपका कोई पुराना प्यार रहा हो उस घर में या उस घर के आसपास जिसके बारे में मन के मन में कहीं बात चल रही हो, तो वो सपना बन के आपके आपको दिखाई देता है पुराने घर के रूप में। यदि पुराने घर को आ, मतलब आप टूटे फूटे अवस्था में देखते हैं सपने में, तो इसका अर्थ ये होता है कि सही समय पर सही निर्णय आप ले नहीं पा रहे हैं अपने रियल लाइफ में और किसी परेशानी में आप जी रहे हैं, जैसे कि मानसिक तनाव, एंजाइटी, इस तरह की चीज़ों में आप जी रहे हैं। तो आपको चाहिए कि आप संयम से काम लीजिए, विवेक से फैसला लेना आपको सीखना होगा। आपको डिसीज़न लेना है और सही तरीके से लेना है, बुद्धि से लेना है, विवेक से लेना है। इस चीज़ का आपको सही डिसीज़न लेना है, गलत डिसीज़न नहीं लेना है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है वास्तव जीवन में। इस सपने का ये भी अर्थ होता है कि आप वर्तमान में किसी न किसी कमी का सामना कर रहे हैं अपने जीवन में। तो कभी आपको मान लीजिए कमी वो कोई कुछ भी हो सकती है, खुशियाँ हो सकती है, धन का हो सकता है, इंसान का हो सकता है, रिश्तों का हो सकता है, किसी भी चीज़ की कमी जो है वो आपके जीवन में आपको खल रही है और इस कारण से आपको ये सपना आ रहा है, ये भी हो सकता है। यदि sapne mein पुराने घर को खरीदते हुए आप देखते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आप किसी न किसी चिंता में जी रहे हैं या फिर कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं या फिर बहुत मेहनत करने के बाद भी मन मुताबिक परिणाम आपको जीवन में देखने को नहीं मिल रहा है। यदि sapne mein पुराने घर में कोई फंक्शन होता दिख रहा है तो ये सपना कहता है कि आपकी जो भी मनोकामना है वो पूरी होगी, जीवन में सुख सुविधा आएगी, खुशियाँ आएगी। यदि खुद को पुराने घर में आप रहते हुए देखते हैं तो अर्थ है कि आपको धन की कमी कभी नहीं होगी आने वाले टाइम में, फ्यूचर में। आपकी मनोकामना भी पूरी होगी, जो भी आपके मन की इच्छा है। साथ ही आपकी आयु में भी वृद्धि होगी। यदि sapne mein purana मकान गिरते देखते हैं, खंडर बनते हुए देखते हैं, खंडर के रूप में देखते हैं, तो अर्थ है कि फ्यूचर में आप अपने हेल्थ का ख्याल आपको रख, रखना जो है बहुत ज़रूरी हो जाएगा, वरना मुश्किल हो जाएगा। साथ ही किसी दुश्मन, किसी इंसान से, किसी बेवजह कारण से आप दुश्मनी ना करें। आपको अगर नशा कोई है तो उस नशा को छोड़ने की आपको पूरी कोशिश करनी होगी, वरना ये कारण भी आपको मुश्किल में डाल सकता है फ्यूचर में।